हेलो दोस्तों स्वागत है आपका gsi q education के योट्प चैनल पे ओल एंसी आर्टी जो सभी स्टॉपर सजेस्ट करते हैं कि आपको एंसी आर्टी अगर शुरुवात करना थो एंसी आर्टी से शुरुवात करना चाहिए लेकिन ओल एंसी आर्टी अभी मार्केट में ज्यादा तर हर एक सहर में उपलब नहीं रहता है इसलिए इस यूटूब चैनल के माध्यम से मैं आपनों को old ncrt की जो भी बुक है उसको मैं यहां पर पढ़ाने का कोशिश करूंगा और old ncrt जो है यह एकजाम के यह बहुत ही important होता है क्यों important होता है आप यह से दो चैप्टर जैसे ही पढ़ेंगे उसके बाद से खुद बाखुद समझ में आ जाएगा इस चैप्टर को पढ़ाने के बाद में मैं परतेक चैप्टर का और परतेक खंड का मैं क्या करूंगा इसका नोट्स मैं आपको भी नोट्स को भी मैं पढ़ा दूंगा इसका नोट्स जो आपको नोट्स बनाने की ज़रुवत नहीं पढ़ेगी तो उसका भी वीडियो मैं अप्लोड करूंगा तो सबसे पहले चलिए यह six class की भूगोल की भूगोल से शुरू कर रहे हैं six class की भूग में रहेगा कि new ncrt और old ncrt तो आप लोगों को एक चीज किलियर कर दूं कि अगले एक चैप्टर को एक चैप्टर को पढ़ने के बाद आप इसको मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं तो इसको पढ़ लिजिए और next क्या कीजिएगा कि new वाले का एक चैप्टर पढ़ेगा ncrt को भी पढ़ा जा सकता है लेकिन फर्क यह हो जाता है कि old ncrt में बहुत सारे concepts दिये हुए एक्स्टर चीजें बहुत सारी दी हुई है जो एक्जाम के exam के point of view से बहुत ज्यादा important हो जाता है तो इसलिए old ncrt को ज्यादा तर्फ reference दिया जाता है कि old ncrt पढ़िए ठीक ह और subject का नहीं नहीं लेकिन geography history यह दो subjects को आप पढ़ सकते हैं तो आसा करते हैं कि यह series आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा तो चलिए सुरू करते हैं six class की geography यह जो पुस्तक है इसको यहाँ पर पढ़ने का हम सब कोई साथ में पढ़ने का कोशीज करेंगे ठीक है और अच्छा लएगे तो वीडियो को like करना ना भूलिएगा अगर नय है चैनल पर तो subscribe कर लेजेगा ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं कि इसका पार्ट सुची ठीक है इसका पार्ट सुची हम लोग देख लेते हैं तो पार्ट सुची में कौन-कौन सामनों को chapter को इसमें पढ़ना है ठीक है तो खंड एक में है प्रित्वी हमारा ग्रह और इसके जो chapter है वह एक से पांच तक पांच चैप्टर दिये हैं हमारे सौर मंडल में प्रित्वी ग्लोब और मांचित्र द्वारा घ्यान अक्षानस और देशांतर प्रित्वी की गतियों और प्रित्वी के परिमंडल नेक्स्ट जो खंड है वो पहार मिस्र अरब जो घढ तंतर है सोने और हीरों का अद्य दक्षिन फिर का खंद तीन में हम लोग पढ़ेंगे दक्षिन अमेरिका का ऑ जो पातर जीश व मोलत है ब्राजील को बला पढ़ेंगा अंटार्क्टीक ठीक है तो यह खंड पांच फंड में इस एंसी आटी श्क्स के एंसी आटी को खतम करेंगे तो चलिए पहले खंड में हम लोग देखते हैं बач regular घोट यहाँ पर यह थे बहुत ऊंचित्र मारेकों की सुची का दिया हुआ है तो यह कॉन kण सा कितने चैप्टर पेज नंबर में दिये और फीर दिया दिया करा डिक्त हैं अक्षि चैप्टर यहाँपे प्रीथवई हमारा ग्र तो इसका color change येस ठीक है पहला chapter है प्रित्वी हमारा ग्रह ठीक है तो इसमें लिखा हुआ है कि तुमने रात की समय अकास में चमकते हुआ संख पींड अवस्य देखे होंगे क्या तुम जानते हो जिस प्रित्वी पहम रहते हैं वहां उन्ही जैसा एक छोटा पींड है ठीक ह लेकिन हम से बहुत दूर होने एकान वे इतने बड़े और चमकदार नहीं दिखाई पड़ते हैं क्यों नहीं जबकि हम लोगों से वह बहुत दूर है इस वज़े से दिखाई नहीं पड़ते हैं जबकि सूर्ज हमारे पास है तो इसलिए सूर्ज हमको दिखाई देता है ब क्षम्पृत्वी इस यात्रह में तुम्हारावाहन है यानि कि सुर्ज के चार और पॱित्वी चकर लगाती है इसके चलने की जो गति है बहुत तेज है और यह परिकर्मन करीब एक बरस में पूरा करतीए यानि कि 365 दीन 6 घंड बाकर पटीए तुमने अब तक सुर्ज के चारोर कितने चक्कर लगाए हैं तो आप अपने आयूर के अनुसार्शुस को निकाल सकते हैं लेकिन कोई नहीं इसकी याद तुम्हारा जन्द दिवस दिला सकता है सुर्ज की परिकर्मा के साथ Satt Preetabhi अपने अक्ष पर लट्डो की तरह भी घूमती है अपने अक्ष पर एक घुनण पुरा करने में प्रितवी को लगबग 24 गणटे लगते हैं लेकिन क्या तुम्हे प्रितवी के चलने का अनुभाव होता हैं बिल्कुल नहीं होता है तो ज जैसे प्रित्वी सूर्ज की परिकर्मा करती है वैसे चंद्रमा भी प्रित्वी की होता है ग्लोब यह ग्लोब हो गया मेरा ग्लोब थ्राटिना हो गया यह ग्लोब हो अपनते हैं और लोग कि आज भोआँ परवद के यह नियुक्या चीजिक गई है और किसी बी अस्थानि नगर देश प्रवत कि इस्तिती हम लोग इसी रेखाओं के माध्यम से माना जानते हैं ठीक है भूमी जल और वायू प्रित्वी के तीन महत्पूर्ण मंडल परिमंडल है पेंड पौदे पसुपक्षी और मनुष सभी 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 जीव केवल उसी चेतर में जीवित रह सकते हैं जहां भूमी जल औ और वायू एक दूसरे के संपर्क में आते हैं प्रित्वी का एक चौथा परिमंडल भी है जो अन्य तीन परिमंडलों की तुलना में सबसे छोटा है प्रंतु हम सब के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है क्योंकि इसे हम लोग क्या बोलते हैं जैव मंडल के नाम से जानते है नेक्स देखते हैं तो यहां से अध्याए एक चालू होता है एक सुरू होता है हमारे सौर मंडल में प्रित्वी ठीक है तो यहां पे कुछ परिभासिक सब्द दिया गया है जैसे कि तारा किसे कहते हैं तो तारा वाखगोलिये पिंड जिसमें अपनी उस्मा और परकास है उसको तारा बोलते हैं ग्रह क्या होता है वाखगोलिये पिंड जो सुर्ज का परिकर्मा करता है और उससे उसमा तथा परकास पराप्त करता है उपग्रह की से बोलेंगे वाखगोलिये पिंड जो एक ग्रह की उसी परकार परिकर्मा करता है जिस परकार एक ग्रह सुर्ज क परिकर्मा करता है तो उपग्रा हुआ होता है जैसे कि प्रित्वी जो है वह सूर्ज का चक्र लागात परिकर्मा करती है उसी प्रकार प्रित्वी का परिकर्मा एक चांद करता है तो चांद क्या हो गया मून क्या हो गया चंद्रमा क्या हो गया वह उपग्रा हो गया नेक्स देखते हैं है आकास को देखना सचमुछ कितना अच्छा लगता है दिन में सुर्ज का चमकता है और सांज डलते हैं अकास में असंख परकास में जगमंगाने लगते हैं घर्टा बढ yönम भी आकास की सुभबढ़ाता है महीनों के कुछ भाग में चंडरमा हमें दिखाई नहीं पड़ता है, सुर्ज चंद्रमा और रात के समय, अकास में जगमगाते लाखो पिंड खगोलिये पिंड कहलाते हैं, इन्हें अकासिये पिंड भी कहा जाता है, हमारी पृत्वी ये क्या है, खगोलिये पिंड है, जिन खगोलिये पिंडों में अपनी उस्मा औ और आकार में बहुत बड़े और गर्म होते हैं नेक्स देखते हैं इनमें बहुत अधिक मात्रा में उस्मा और प्रकास का विक्रन भी होता है अत्यांत दूर होने के कारण ही वे हमें बहुत छोटे दिखाई पड़ते हैं सुर्ज भी एक तारा है दूसरे तारों की तुल्ना सुर्ज हमारे निकट है अताया हमें बड़ा चमकीला बड़ा और चंकीला दिखाई देता है हमारे सुर्ज जैसे लाखो तारे और भी है लेकिन उसको भी घ्यात नहीं किया जा सकते हैं खगोलिय पिंडों का एक दूसरा वर्ग भी है इसमें अपनी उस्मा और प्रकास नहीं है वेकेवल सुर्ज जैसे तारों से प्राप्त प्रकास को ही प्रावर्तित करते हैं इन्हें ग्रह करते हैं खगोलिय पिंड का एक दूसा वर्ग है जिसमें अपनी जैसे सूर्ज की जैसे उस्मा और प्रकास नहीं है लेकिन वो क्या है सूर्ज के द्वारा वो उस्मा और प्रकास को प्राप्त करते हैं जिसे ग्रह करते हैं ग्रह के लिए अंग्रेज में प्लैनेट सब्द है जिसका अर्थ है घूमने वाला हमारी प्रित्वी भी एक ग्रह है यह सुर्ज से उस्मा और प्रकास लेती है हमारी प्रित्वी समेट नौ ग्रह सुर्ज की परिकर्मा करते हैं ठीक है, सौर परिवार क्या है, सौर परिवार सुर्ज और 9 ग्रहों को मिला करके, 9 ग्रहों को मिला करके सौर मंडल बनते हैं, और सौर परिवार में 9 ग्रहों के अत्रिक्त कुछ अन्य सदस भी है, ग्रहों के परिकर्मा करने वाले इन पिंडों का कारव पेक्षा करित छोटा इन्हें उपगराह करते हैं नेक्स देखते हैं यहां पर आप लोग यह सौर Mundal को देख सकते हैं यह यहां पर प्लूटु नेप्चन सनी पूद यहां बीच में स 10ह है सूरिय के बाद सूर्य बूद्ध ठीक है यह प्रित्वी यहां पर यह मंगल यूरेनस प्रस्पति ठीक है तो यह मतलब यह सौर मंडल का है ठीक है आगे देखते हैं सूर्ज कि सूर्ज सूर्ज क्या है तो सूर्ज सुर्य सौर परिवार के केंद में इस्तित है यह सौर परिवार का सबसे बड़ा सदस है हमारी प्रित्वी से तो यह 10 लाह गुना बड़ा है हमारी प्रित्वी से 10 लाह गुना बड़ा है सुर्य त्यंत गर्म गैसों से बना है यह पूरे सौर परिवार के लिए उर्जा किलोमेटर परती सेकेंड है इतनी तेज गती से चलते हुए भी सुर्ज का प्रकास लगभग आठ मिनट में प्रित्वी पे पहुच पाता है ग्रह क्या है तो ग्रह का यहाँ पर डेफिनिशन दिया हुए हमारे सोल प्रिवरम में नौ ग्रह है सुर्ज इसके दूरी के उनुसान का क्रम इस परकार है बूध्यल्ग शूक्र मतलब स्रूर्ज के सबसे नज़्धी कोन है बूध्यल्ग है फिर सुक्र है फिर प्रित्वी है फिर मंगल है फिर ब्रस्पति है सनी यूरेनस नेप्चुन और प्लूटो इस प्रकार सुर्ज के निकट सबसे निकट जो है वो बूध है और प्लूटो जो है वो सबसे दूर है नेप्चुन और प्लूटो हमसे इतनी अधिक दूर है कि हम बिना दुरबीन के देख भी नहीं सकते यह चित्र में उपर जो मैंने दिखाया उसमें दिया गया है ग्रहों में ब्रस्पति सबसे बड़ा है सबसे चोटे ग्रह का जो यहां पे वो मतलब नाम बताने के लिए पूछा गया है ठीक है प्रिटवी से चोटे ग्रह कौन-कौन स उसको आप to comment section में बता सकते हैं चुद्रगरह क्या होता है तो मंगल क है मंगवर्सपति के बीच में अनेक छोटे पिंढों एक पर मैं यहां पे दिखा देता हूं मंगल और बिरसपति के बीच में यह मंगल और बिरसपति के बीच मुच्मे छोटे चोटे जो है न ये छोटे-छोटे मंगल और ब्रेश्पति के छोटे-छोटे जो अनेक पिंडो का जो जुन्ड है वो भी सुर्ज का परिकर्मा करता है और इसलिए उसे छुद्र ग्रह के नाम से जाना जाता है ठीके ऐसा विश्वास है कि छुद्र ग्रह उस ग्रह के टुक्डे है जो अपने जर्म के बाद विश्पोर्ट के कारण निखर गया था है सुर्ज परिवार के सभी नौ ग्रह सुर्ज की परिकर्मा करते हैं इनके परिकर्मा पत जो है वो द्रिग व्रिताकार है जिने कच्छा कहते हैं परिकर्मा करते हैं उन सबकी दीशा एक ही रहती है सभी फॉक्रापने अक्ष पर भी घूमते हैं सुख और यू रोनेस को छोड़ कर अन्य सभी ग्रहों के गुंडन और परिकर्मन की दिशा एक रहती है जैसे जैसे सुझ इसे ग्रहों की दूरी बढ़ती जाती वैसे वैसे उनके परिकर्मन क्या समय भी बढ़ता जाता है देखते हैं आगे कि सूर्ज की सबसे निकट बूध जो है वो सूर्ज के सबसे निकट है अता उसे सूर्ज का एक चकर लगाने में 88 दिन लगते हैं इसके विप्रित सूर्ज से सबसे दूर होने के कन पुलूटों क इसकी एक परिकर्मा करने में लगवा 248 वर्स लगते हैं हमारी प्रीथी भी सुर्ज का एक चका 365 दिन और 6 घंटे में पूरा करती है ग्रहों द्वारा प्राप्त उस्मा की मात्रा ग्रह की सुर्ज से दूरी की दूरी पर निर्भर करती है बूध सुर्ज के सबसे निकट है उसे सुर्ज से सबसे अधिक गर्मी मिलती है सुर्ज से अधिक सबसे अधिक दूरी पर प्लूटो है इसलिए यह सबसे ठंडा ग्रह है दूसरे सब्दों में जो ग्रह सुर्ज के जितना निकट है उसका तापमान भी उतना अधिक है कि यहां पर बोला जा रहा है क्या तुम कल्पना कर सकते हो कि यह प्रित्वी सूर्ज के सबसे अधिक निकट होती या फिर सबसे अधिक दूर होती तो क्या परिणाम होता तो अपनों बता सकते हैं ऐसा अनुमान है कि यह सूर्ज की उसमा केवल 10% बढ़ या घट जाए ऐसा जब गर्म हो जाए तो 10% जादा अगर बढ़ जाए उस सूर्ज कि उसमा तो एक प्रित्वी का जो अधिकांस्राग जो होगा वो मरूँस्तल हो जाए. सुर्ज की उसमा 10 पर 30 कम हो जैनल तो बर फीले ठंड मरवस्तल में बदल जाएगा क्या प्रित्वी कि गोला है किल्टु द्रूओं पर या कुछ चपप्ती है एक अकार और बनावट में प्रित्वीink के समान है लेकिन इसमें एक अनोखापन भी है अब तक प्राप जनकारी का अनुसार स्वर्य परिवार में प्रित्वी एक ऐसा ग्रह है जहां जीवन है जल वायू की उपयुक्त दसाओं के कारण ही प्रित्वी पर ऐसा हो सका है प्रित्वी पर जल और वायू की उपस्तिती से ही जीवन संभव हुआ है अंत्रिक्ष यात्रियों ने प्रित्वी को अंत्रिक्ष से देखा है और उनका कहना है कि प्रित्वी नीली दिखाई देती है इसके नीले देखने के कारण जो है वो इसके नीले देखने का जो कारण पानी है इसे इसे नीला ग्रह काते हैं प्रित्वी को नीला ग्रह क्यों उपग्रह को हमलों अंग्रेजी में सैटेलाइट करते हैं जिसका अर्थ होता है साथ ही या सहचर अपने साथ को सार्थक करते हुए उपग्रह अपने ग्रहों की परिकर्मा करते हैं और उनके साथ ही साथ सुर्ज की इर्द गिर्द भी चक्कर लगाते हैं उधारन के लिए च 44 उप्ग्रहूं की खोज हो चुकी है बूद erw Absolke को छोड़कर से सभी ग्रहों के एक एक या एक इससे अधिक उप्ग्रहूने के बूद और सुक्र को को छोड़कर थीक है इनके पास कोई उप्ग्रह नहीं है ग्रहों की भाती उपग्रहों में भी अपना प्रकास नहीं है या उपग्रह भी सुर्ज से प्राप प्रकास को ही प्रावर्तित करते हैं चंद्रमा जो है वो चंद्रमा जिसको प्रित्वी का सहचा जिसको प्रित्वी का एक सैटेलाइट है हमारा पृतवी का केवल एक ही उपगरा है जिस चंढ्रमा चंढ्रमा का ब्यास पृतवी के ब्यास का लगबग एक चौथाई है पृतवी से बहुत पास होने के कारण यह इतना बड़ा दिखाई देता है प्रित्वी से चंद्रमा की दुरी लगबक 3,84,000 किलोमेटर है चंद्रमा द्वारा प्रावर्तित प्रकास हमें सवा सेकेंड में पहुँचता है नेक्स देखते हैं कि चंद्रमा प्रित्वी की एक परिकर्मा 27 दिन वा 8 घंटे में पूरी करता है इतने ही समय में यह अपने अक्ष पर एक चकर लगाता है यही कारण है कि हमें चंद्रमा का सदम एक ही भाग दिखाई पड़ता है चंद्रमा का दूसरा भाग छीपा रहता है पिछले दसकों में चंद्रमा के वारे में बहुत अधिक जनकारी प्राप्त हुई है कुछ लोग अंत्रिक्ष यानो द्वारा चंद्रमा पर हो आये हैं चंद्रमा के धारातल के बारे में उन्होंने कई जनकारियां दी है हम जानते हैं कि चंद्रमा पर ना तो जल है नहीं वायू या दिन में बहुत अधिक गर्म और रात में बहुत अधिक ठंडा रहता है इसका धारातल असमतल है और उस पर मिट्टी भी नहीं है बर्मान में प्रित्वी को देखते हैं तो बर्मान में या प्रित्वी जो है वो इतनी बड़ी दिखाई पड़ती है या प्रित्वी जो हमें इतनी बड़ी दिखाई पड़ती है इस विसाल अंत्रिक्ष में छोटे कड़ जैसी है या सौर परिवार का एक सदस्यमात्र है ला बर्मांड में प्रसपर इतनी अधिक दूरियां हैं कि उन्हें समझ पाना असान नहीं है सुर्ज के सबसे निकटवर्ती तारे जो प्रॉक्सीमा सेंटोरी के नाम से जाना जाता है उसका प्रकास हम तक लगभग चार वर्स में पहुँच पाता है कुछ तारों के प्रकास को हम तक पहुँचने में संभावता लाखों वर्स लगते हैं इनके अत्रिक्त बर्मांड में ऐसे भी असंख्य तारे हैं जिनका प्रकास अभी रास्ते में ही है और हम तक पहुँच नहीं पाया है ठीक है यहां पे हमने जो नवीन पारिभाजिक सब जो हमने इस पार्ट में देखा चुद्रग्रह क्या होता है तो मंगल और ब्रस्पती के बिच असंख पिंडों का जुंड जो सुर्ज की परिकर्मा करते हैं उसे चुद्रग्रह काते हैं मंदाकनी किसे बोलेंगे तो लाखोतारों का समू को मंदाकनी बोलेंगे यहां पर कोस्चन दिया हुआ है अगर आप लोग बना सकते हैं चलिए आज इस लेक्चर में एक ही चैप्टर फिर नेक्स चैप्टर हम लोग करेंगे गलोब और मांचित्र द्वारा घ्यान ठीक है अगले वीडियो में करेंगे उसको चलिए अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिएगा कॉमेंट कीजिए अपनी सजेशन को रखिएगा और इसका नोट्स आपको भी उस वीडियो को भी अपलोड कर दिया जाएगा चलिए जैहन करेंगत्र दिया गाया जान चलिएगा जाँ तुरह में करेंगा ट खिएड़ा लिए तो प्र measurement की जान जाएगा जिसमिएगा करेंगे का ऊच्छाए रजिए भी बाहाऑगा जाएगागा पनोट बाले मेंगा जाएगा फ्रיफ़ को सक्यर में सूमेंगे झाल कशा कैन नाय